compound and complex sentences यह आपके टाइप से होगी simple sentences में basically simple sentence में मुराद हो है कि जिसमें आप simply dictate का रहे हो कि हाँ my dress has become dirty मेरा कपड़े गंदे हो गए है या मेरे मेरे हाथ गंदे हैं या कुछ इससाथ आप simply किसी को dictate का रहे हो किस चीज के बारे में simple sentences sentence which is only one subject जिसमें सिर्फ और सिर्फ वन सब्जेक्ट हो और वानी प्रेडिकेट हो basically subject का part आपको मैं बता दूँ कि कौन साथ है subject जो अपना task perform का रहा है यह subject बागी जितना भी आएगा प्रेडिकेट है प्रेडिकेट में ही आपका verb object सब चीज़ आ जाती है ठीक है compound sentences में आज एका compound sentences are sentence which has two or more clauses of an equal rank जिसमें दो या दो से ज्यादा clauses होंगे और equal rank की होगी अगर आपको example करवाते हूं फिर इसके बाद आपको पिदाते हूं कि clauses or two or more clauses का क्या scene है मतर्द किस तरह से क्या term है कि फिर आपको clear हो जिए we switched on the TV and watched our film basically जब two sentences को combine करेंगे और आप and or but basically conjunctions के word आप अगर use करेंगे तो जब भी आप इस तरह के word use करके two sentences को अकठा करके लिखेंगे तो आपके क्या हो जाएंगी two classes two or more classes को जब चॉइन करके आप लिखेंगे coordinate class में आपके लिखेंगे तो आपके compound sentences हो जेंगे simply आपको यहां पर अगर मैं यह कह दूँ कि जब आप दो जुम्लों को जोड़ कर एक जुम्ला बना कर लिखेंगे तो आपकी compound sentences आजएगे जैसे I and He जैसे कि कह लें के निमरा और साधिया और प्लाइग तोगेदर मतब निमरा और साधिया अकटे खेल रहे हैं बतलब दो परसंट खेल रहे हैं यह भी जो जह सकते हैं निमरा इस प्लाइग साधिया इस प्लाइग तो वो statement हमारी ज्यादा लॉंग हो जाएगा और हमें डिक्टेट करते हुए प्राब्लम होगे जब हम दो सेंटेंस को जॉइंट ली इतनी अच्छी तरी कैसे जॉइंट करेंगे कि उनका मतलब अच्छी तरी कैसे डिलिवर कर सके तो वह हमारा कंपॉंट सेंटेंस होगा अब हम करते हैं कॉंप्लेक vida के जॉइंग मतलब आदे क्रättपके। लिए मि काक्षांगी कहते हुए खङए जौने का कंपुंध टीन का घर्क जोॉइंट का ऐक हमें पुझें टूने कॉंपंट सेंटी इतन दॉब्लम होग कोई पिंटी खिसकिन के तॉईंट उन्सेंट 6 दिलिए करा तो बिलिएको